हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ सभी बहुत अच्छे होंगे। तो स्वागत है आप सभी का आपके अपने किचन Archana kitchen captain में। आज हम बनाएंगे बेसन की बहुत ही मज़ेदार सी सब्ज़ी। अक्सर ऐसा होता है दोस्तों कि हमारे घर पे कोई सब्ज़ी नहीं होती है, इनफैक्ट आलू तक नहीं होता, तो हम सोचने लगते हैं कि हम क्या बनाएं। ऐसे में बेसन की कतली की ये सब्ज़ी बहुत ही मज़ेदार लगती है। ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। बहुत ज़्यादा मेहनत नहीं लगती, लेकिन बनकर बहुत अच्छा तैयार होता है। इसे आप चावलों के साथ बहुत अच्छे तरीके से एंजॉय कर सकते हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट करती हूँ कि अगर आप लोगों को मेरी वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आए या थोड़ी सी भी हेल्पफुल हो तो मेरे वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब किए बिना मत आगे बढ़िएगा प्लीज़ फ्रेंड्स। तो आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो बेसन की कतली वाली सब्ज़ी बनाने के लिए मैंने यहाँ पे ली है बेसन। मैंने यहाँ पे करीब 200 ग्राम के आसपास बेसन लिया है। टोमेटो प्यूरी ली है, दो प्याज को बिल्कुल बारीक काटा है, अदरक लहसुन का पेस्ट लिया है। मैं अक्सर अदरक लहसुन का पेस्ट बनाकर रखती हूँ, अगर आपके पास हो तो ठीक है, नहीं तो आप 10 से 12 लहसुन की कलियाँ और आधी इंच अदरक का ले सकते हैं। बनाने के लिए मैंने यहाँ सरसों का तेल लिया है, दही, धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर, मिर्च पाउडर, नमक, कटी हुई धनिया की पत्ती। अब तड़के के लिए मैंने यहाँ पे लिया है गोटा लाल ज़ीरा, काली राई जिसे हम काली सरसों भी कहते हैं वो, अजवाइन, हींग, गरम मसाला और तेज़पत्ता। हींग ज़रूर लीजिएगा दोस्तों, बेसन में हींग का फ्लेवर बहुत अच्छा जाता है और ये पाचन में बहुत हेल्प करता है। अब एक बाउल में, एक बड़े से बर्तन में हम सारा बेसन ले लेंगे। करीब 200 ग्राम के आसपास ये बेसन है। और उसमें डाल लेंगे एक छोटी चम्मच नमक, आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर। हल्दी पाउडर सिर्फ यहाँ हमें कलर के लिए डालना है, बहुत ज़्यादा हल्दी पाउडर नहीं डालेंगे। इसके साथ ही हम यहाँ डाल लेंगे लाल मिर्च पाउडर। लाल मिर्च पाउडर भी मैं आधे चम्मच डाल रही हूँ क्योंकि बच्चे भी खाते हैं तो बहुत ज़्यादा तीखा बनाना सही नहीं रहता। अब एक छोटा चम्मच हम यहाँ डाल लेंगे धनिया पाउडर और एक बार इस सब मसालों को बेसन के साथ अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। एक बार ड्राई मिक्स करना इसलिए ज़रूरी है ताकि सारी चीज़ें आपस में अच्छी तरीके से मिक्स हो जाए। अब बिल्कुल थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसका एक अच्छा स्लरी, एक अच्छा घोल बनाकर तैयार करेंगे। ध्यान रखेंगे ढेर सारा पानी एक बार में बिल्कुल नहीं डालेंगे, नहीं तो होगा क्या कि बेसन की कंसिस्टेंसी हमें पता नहीं चलेगी, या तो ये बहुत ज़्यादा लिक्विडी हो जाएगी और या फिर ये हार्ड रह जाएगी। इसलिए थोड़ी-थोड़ी सी पानी डालकर इसका एक अच्छा सा घोल बनाकर तैयार कर लेंगे। ये देखिए मैंने घोल अच्छा बना लिया है और उस घोल को करीब पाँच मिनट तक हमें फेंटना है। फेंटने के बाद एक पैन में थोड़ा सा तेल ग्रीस करेंगे और उस पर एक से डेढ़ कलछुल के आसपास या एक से डेढ़ बड़े चम्मच के आसपास यहाँ पे घोल डाल लेंगे और इसे बहुत ज़्यादा हमें नहीं फैलाना है। आप देख सकते हैं मैंने इसे बिल्कुल बहुत ज़्यादा नहीं फैलाया, बस थोड़ा सा इसे बराबर एक सेप देने के लिए, जिसे कि बाद में हम इसे काट सकें, थोड़ा सा एक सेप दिया है और अब हम इसे ढक देंगे। ढक कर इसे हमें पकाना है दोनों साइड से। तो हमें पता कैसे चलेगा कि ये पक गया है? ये देखिए, जब हम ढक्कन हटाएँगे तो आपको दिख दिख रहा है कि इसके ऊपर थोड़े थोड़े बबल्स दिख रहे हैं। ये बबल्स वही हैं जो हमने बेसन को फेंटने में जो एयर जनरेट हुआ था ना, वो है। इससे होता ये है कि बेसन बहुत लाइट और बहुत फ्लफ़ी हो जाता है। अब दोनों साइड से अच्छी तरीके से हमें इसे सेक लेना है। ये देखिए, ये बहुत अच्छी तरीके से सीख चुका है। इसे हमें बहुत ज़्यादा नहीं सेकना है क्योंकि हम बाद में इसे कड़ी में डालने वाले हैं। अब इसी तरीके से सारे को हम बनाकर तैयार कर लेंगे। अब एक कढ़ाई में तेल डालेंगे। तड़के के सारे सामान, ज़ीरा, अजवाइन, काली सरसों, इन सबको डालकर एक बार अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। इसके साथ ही हम डाल लेंगे गोटा लाल मिर्च तीन से चार, तेज़ पत्ता एक से दो और साथ ही डाल लेंगे हींग। हींग बिल्कुल आखिरी में डालेंगे, नहीं तो होगा ये कि सारे तड़के के साथ हींग भी जल जाएगा और हींग का जला हुआ फ्लेवर बिल्कुल अच्छा नहीं लगता। बेसन में हींग का कॉम्बिनेशन बहुत ही अच्छा जाता है तो ज़रूर डालिएगा और बेसन पाचन में भी हेल्प करती है। अब मैंने यहाँ डाल लिया है प्याज और प्याज को भी हमें अच्छा भून लेना है। इसे हमें बहुत ज़्यादा कलर नहीं लाना है प्याज में, ध्यान रखेंगे बहुत ज़्यादा कलर बेसन में प्याज का अच्छा नहीं लगता है। दोस्तों मसाले वही होते हैं बट बनाने का थोड़ा थोड़ा ट्रिक अलग होता है। अब हम यहाँ डाल लिया है मैंने अदरक लहसुन का पेस्ट और अदरक लहसुन के पेस्ट को भी हमें अच्छा उसका जो कच्चा स्मेल होता है ना वो चले जाने तक पका लेना है। अब हम डाल लेंगे हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर। आधी छोटी चम्मच मैंने यहाँ हल्दी पाउडर डाली है, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाला है, एक बड़ा चम्मच धनिया पाउडर और नमक स्वाद अनुसार। मैंने यहाँ पे देगी मिर्च का यूज़ किया है जो कि अक्सर कलर के लिए यूज़ किया जाता है। मैंने बेसन में भी डाला था लाल मिर्च पाउडर, इसलिए ध्यान रखते हुए लाल मिर्च पाउडर अपने हिसाब से, टेस्ट के हिसाब से ज़रूर डालें। अब मैंने यहाँ डाल लिया है थोड़ा सा पानी ताकि मसाला बिल्कुल जले नहीं और आधे मिनट तक पकाने के बाद हम यहाँ डाल लेंगे टोमेटो प्यूरी। इस जगह मैं आपको टिप्स दूँ, अगर आपके पास टोमेटो प्यूरी ना हो, कहने का मतलब है कि अगर आपके पास टमाटर नहीं है तो क्या करें, तो आपके घर में टोमेटो केचप तो अक्सर होता है, आप एक से डेढ़ चम्मच टोमेटो केचप का भी यूज़ कर सकते हैं, वो भी बहुत अच्छा टेस्ट देता है। अब इसे ढक देंगे और ढक कर करीब दो मिनट के आसपास मीडियम फ्लेम पर पका लेंगे। आप देख सकते हैं कि इसके ऊपर तेल आने लगा है, इसका मतलब ये है कि मसाला पककर तैयार होने लगा है। एक बार इसे अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। फ्रेंड्स आप देख सकते हैं देगी मिर्च डालने से सब्ज़ी का कलर कितना अच्छा आ गया है। इसमें हमें अलग से कोई कलर वगैरह नहीं डालने की ज़रूरत है, इसी से कलर बहुत अच्छा आता है। अब एक बड़े चम्मच के आसपास हमने यहाँ डाल लिया है दही।
ध्यान रखेंगे दोस्तों, जब भी दही डालें तो या तो फ्लेम को ऑफ़ कर दें और या फिर बिल्कुल लो कर दें, क्योंकि दही फटने का चांस होता है। जब अचानक से हम दही को गर्म बर्तन में डालते हैं ना तो उसके फटने का चांस होता है। इसलिए दही को डालते वक्त फ्लेम हमेशा बंद कर दें या फिर कम कर दें। अब दही को अच्छी तरीके से मिक्स करने के बाद इसे ढककर करीब एक से डेढ़ मिनट के लिए पका लेंगे। अब देखिए, एक से डेढ़ मिनट के बाद आप देख सकते हैं जो दही की जो घी होती है ना, वो ऊपर आ चुकी है। बिल्कुल ये लेयर दिख सकता है आपको और यही जो है वो इस सब्ज़ी की रिचनेस है, इस सब्ज़ी का खूबसूरती है। अब इसे भी एक बार अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे और अब हम यहाँ डाल लेंगे आधी चम्मच गरम मसाला पाउडर। आप गरम मसाला पाउडर घर का या मार्केट का कोई भी डाल सकते हैं। मैं यहाँ घर का बना हुआ गरम मसाला पाउडर डाल रही हूँ। अब इसे भी एक बार अच्छी तरीके से हमें मिक्स कर लेना है। सब्जियों को जितना अच्छा मसाला भुना जाए, सब्जियों का मसाला जितना खूबसूरत तरीके से भुना जाए, उतना ही टेस्टी होता है। अब मैंने यहाँ फ्लेम को लो कर दिया है और मैं आपको दिखला रही हूँ, हमने जो बेसन की चीले बनाए थे उसका मैंने कतली काट लिया है। आप अपने हिसाब से बड़ा या छोटा जैसा भी आपको मन हो, आप स्क्वायर भी काट सकते हैं। कुछ ऐसा हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है कि आपको कतली शेप में ही काटना है। अब काट लेंगे और काटने के बाद साइड में रख लेंगे। अब यहाँ मसाला भुन चुका है तो मैं यहाँ डाल रही हूँ पानी। वापस से एक चीज़ बता दूँ, बेसन की कोई भी सब्ज़ी बनाते वक्त हमें ध्यान रखना चाहिए कि हमारी जो ग्रेवी है उसे हमें स्टार्टिंग में थोड़ा पतला ही रखना चाहिए, क्योंकि बेसन पानी एब्जॉर्ब करती है, खींचती है। तो अगर हम गाढ़ा रखेंगे ग्रेवी तो बेसन बाद में उस पानी को और एब्जॉर्ब करेगी और खींच लेगी। इसलिए आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे ग्रेवी अच्छी थोड़ी पतली रखी है ताकि जब बेसन इसमें अच्छे तरीके से मिक्स हो जाए, उबाल आए जब वो कतली का, तो बेसन जितना एब्जॉर्ब करना चाहे पानी एब्जॉर्ब कर सके, ग्रेवी एब्जॉर्ब कर सके, और बाद में जो इसकी थिकनेस रहेगी ना वो बिल्कुल वैसी की वैसी ही रहेगी। ठंडी होने के बाद थोड़ी सी और थिक होती है, इसलिए इस चीज़ का ध्यान हमें रखना है। आप देख सकते हैं कतली की मोटाई मैं आपको दिखला रही हूँ, अभी पतली दिख रही है ना, बट जब ये ग्रेवी में जाएगी तो ये और अच्छी तरीके से ग्रेवी को सोक करने के बाद और मोटी हो जाएगी। तो अब ग्रेवी में उबाल आने तक इसे हम छोड़ देते हैं। अब देखेंगे ग्रेवी में एक उबाल आ चुका है। अब हम एक बार इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेते हैं। ये देखिए मिक्स कर लिया है मैंने और अब हम एक एक करके सारी कतली इसमें प्लेस कर देंगे। ध्यान रखेंगे कि कढ़ी में एक अच्छा उबाल आने के बाद ही इसमें हम जो बेसन का कतली हमने बनाया है वो डालेंगे और उसके बाद फिर हम इसे एक बार अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे ताकि जितनी भी बेसन की कतली है वो ग्रेवी में अच्छी तरीके से डिप हो जाए। अब हम यहाँ डाल लेंगे कटे हुए धनिए के पत्ती। धनिए की पत्ती हम अभी ही इसलिए डाल रहे हैं कि ताकि इसका सारा फ्लेवर जो है वो ग्रेवी के अंदर अच्छे तरीके से आ जाए।
अब वापस से एक बार इसे मिक्स कर लेते हैं और मिक्स करने के बाद हम इसे अब ढक देंगे और ढक कर इसमें अच्छा उबाल आने तक इसे पका लेंगे, या फिर यूँ कहें तो डेढ़ से दो मिनट तक लो मीडियम फ्लेम पर पका लेंगे, ताकि जो भी बेसन को पकने में कमी हो, कसर हो, वो अच्छी तरीके से पूरी हो जाए। अब हम यहाँ इसे ढक लेते हैं और ये देखिए ढकने के बाद करीब दो मिनट के बाद मैं आपको दिखला रही हूँ कि काफ़ी अच्छी तरीके से कुक हो चुकी है। और अगर कतली की थिकनेस दिखलाऊँ तो मैं आपको दिखलाती हूँ, ये गर्म है पर फिर भी मैं आपको दिखला रही हूँ। ये देखिए आप कतली की थिकनेस भी देख सकते हैं, क्योंकि इसमें ग्रेवी एब्जॉर्ब हो चुकी है तो ये अच्छी तरीके से फूल चुके हैं। अब हम इसे चावलों के साथ या रोटियों के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं, पर अगर मैं बताऊँ तो ये चावलों के साथ बहुत ही मज़ेदार लगते हैं। तो अब गर्मा गर्म चावलों के साथ बेसन की कतली की सब्ज़ी ज़रूर इंजॉय कीजिएगा। अब जब तक आप इस वीडियो को देख रहे हैं, मैं इसकी एक प्लेटिंग कर लेती हूँ। तो बनकर तैयार है बेसन की कतली की सब्ज़ी। बहुत मज़ेदार बनकर तैयार हुई है दोस्तों। उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को मेरी ये रेसिपी बहुत पसंद आई होगी और अब जब आपके घर में कोई सब्ज़ी नहीं होगी तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करेंगे। तो कैसी लगी आपको रेसिपी मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बतलाइएगा। अब अगर ये बात करूँ कि ये कितनी पकी है या इसका जो फ्लेवर है वो कैसा है, तो मैं आपको अभी दिखलाती हूँ। तो बनकर कैसे तैयार हुई है ये तो आपको खाने के बाद ही पता चलेगा, लेकिन सॉफ्ट कितनी बनी है वो मैं आपको अभी दिखला रही हूँ। ये देखिए बस ये छूने से टूट रही है। बिल्कुल टेंशन मत लीजिए, बहुत आसानी से पककर तैयार हो जाती है और गारंटी है कि सबको बहुत पसंद आएगी घर पे। और ना ही इसके लिए हमें दाल की ज़रूरत है, ना ही कुछ और सब्ज़ी बनाने की ज़रूरत है। आप सिर्फ इसके साथ भी चावल एंजॉय कर सकते हैं, बहुत मज़ेदार लगेगी। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, रेसिपी अच्छी लगी हो तो मुझे एक थम्स अप देना बिल्कुल मत भूलिएगा। और नहीं अगर नहीं अच्छी लगी हो या पसंद नहीं आई हो या कुछ कमी लगी हो तो डिसलाइक भी कर सकते हैं और कमेंट सेक्शन में ज़रूर बतलाइएगा कि आपको क्या पसंद नहीं आया, मैं उसमें सुधार लाने की ज़रूर कोशिश करूँगी। तो मैं मिलती हूँ इसी तरह के नई वीडियो लेकर, नई रेसिपी लेकर। तब तक के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब, फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा और साथ ही नोटिफिकेशन बेल को भी ज़रूर दबा लीजिएगा, जिससे कि मेरे आने वाली नई नई वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंचती रहे। तो फिर मिलती हूँ एक नए वीडियो, एक नए रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye friends and take care.